छुट्टी वाले दिन ना घर में सभी की यही डिमांड होती है कि कुछ बहुत ही टेस्टी सा बना दो, कुछ अलग हो, यूनिक हो, जिसे खाकर मज़ा आ जाए। लेकिन छुट्टी वाले दिन हम भी यही चाहते हैं कि कुछ ऐसा बना दें जिससे सब खुश भी हो जाएं, लेकिन जिसे बनाने में ज़्यादा समय ना लगे। तो ऐसी मज़ेदार recipe आज बनाने वाले हैं। एक बोल में एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ मैंने गाजर डाला, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे और यहाँ पर बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दें। साथ ही इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दें। अब यहाँ पर मैंने लिया है ये बारीक कटा हुआ पनीर और इसमें पनीर डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर इसमें डालने वाले हैं टमाटो सॉस। तो दो चम्मच भर के मैंने टमाटो सॉस डाल दिया है। इसकी जगह आप पिज़्ज़ा सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। थोड़ा सा डाल दिया है नमक, ये डाल देंगे चिली फ्लेक्स और इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑरिगेनो और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और बस बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। चाट मसाला डालने से ना इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए हमारी टॉपिंग हो चुकी है तैयार, बहुत ही बढ़िया दिखाई दे रही है ये। अब इसके बाद ना आपको लेनी है ब्रेड। ब्रेड जो भी आप पसंद करते हो, वाइट, ब्राउन, मल्टीग्रेन, वो आप ले सकते हैं। ब्रेड के ऊपर लगाना है बटर। तो बटर को ना थोड़ा सा मेल्ट कर लीजिएगा ताकि से ये ब्रेड के ऊपर अच्छे से स्प्रेड हो जाए। अब बटर लगाने के बाद ना यहाँ पर मैं लगा रही हूँ ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी लगाने से ना जो sandwich होता है ना वो एक अलग ही लेवल पर पहुँच जाता है, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ग्रीन चटनी लगाने के बाद जो टॉपिंग हमने तैयार की है ना वो इसके ऊपर हमें रखनी है। और ना टॉपिंग बहुत अच्छे से रखिएगा ये, क्योंकि जितने अच्छे से आप ये टॉपिंग रखेंगे ना आपका sandwich उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो बस हमने अच्छे से ब्रेड को कवर कर दिया और अब लिया है हमने चीज़। तो इसके ऊपर ना हम चीज़ ग्रेट करने वाले हैं। तो भाई चीज़ अगर आप नहीं खाते हैं तो आप पनीर डाल सकते हैं, लेकिन बच्चों को ना चीज़ बहुत पसंद होता है और मैं ये recipe बना रही हूँ बच्चों के लिए, तो मैंने चीज़ डाल दिया है। अब थोड़ा सा इसके ऊपर डाल दें चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ऑरिगेनो। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर रख दीजिए एक पैन या तवा और इसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा दीजिए। भाई बटर में sandwich बनता है ना तो एकदम क्रिस्पी बनता है, इसलिए बटर का इस्तेमाल करें। अब यहाँ पर जो हमने sandwich तैयार किया है उसे रख देंगे हम इस तरह पैन के अंदर। फ्लेम एकदम लो रखेंगे और इसे कवर कर देंगे ताकि इसे ना चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। और लगभग डेढ़ से दो मिनट बाद ये देखिए चीज़ बढ़िया मेल्ट हो चुका है और जो sandwich है ना नीचे से अच्छा क्रिस्पी हो गया है। तो बस इसे हमें बहुत ही आसानी से निकाल लेना है ऐसे। तो देखिए मात्र पाँच मिनट भी हमें नहीं लगे हैं और उससे पहले हमारी एक मज़ेदार सी tasty recipe तैयार हो गई है। तो छुट्टी के दिन अगर आपको रिलैक्स करना है और फैमिली के लिए कुछ अच्छा भी बनाकर खिलाना है तो ये recipe आप ट्राई कर सकते हैं। ये sandwich इतना टेस्टी लगता है कि इसके आगे बच्चे पिज़्ज़ा बर्गर सब भूल जाएंगे।
इसे कट करें और एंजॉय करें। इस recipe को आप बच्चों के टिफ़िन में बनाकर भी उन्हें दे सकते हैं। Recipe पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें।